पहला सवाल आपके स्क्रीन पर आ चुका है कि निम्नलिखित में हिंदू देवताओं में से कौन सैंधव सभ्यता के जो है प्रमुख देवता थे? तो यहाँ पर गणेश जी हो जाएंगे, शिव जी हो जाएंगे, यहाँ पर विष्णु जी हो जाएंगे, या फिर यहाँ पर ऑप्शन में दिया गया है एक और वरुण जी। ठीक है, तो आप लोग को यहाँ पर बताना है पहला नंबर सवाल का जो जवाब होगा आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे। ठीक है, तो फटाफट से आप लोग आंसर बताइएगा, पहला नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएगा आपका। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। यहाँ पर जो है पहले नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे Shiv ji, option number B वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। ठीक है, अगला सवाल आपके स्क्रीन पर यहाँ पर जो है दो नंबर में आता है, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि पुरातत्व के अंतर्गत निम्न में से कौन एक जो है नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर जो पुरातत्व के अंतर्गत में कौन एक, एक नहीं होगा, साहित्य जो है वो पुरातत्व का भाग होगा, सिक्का होगा, अभिलेख होगा, या फिर भग्नावशेष। तो आप लोग यहाँ पर आंसर बताइएगा, दो नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपकी करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, तो दो नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे बाबू यहाँ पर साहित्य। साहित्य जो है वो पुरातत्व के अंतर्गत में नहीं आता है, जिसमें आपको जो है पुरातत्व में कौन सा आ जाएगा, तो सिक्का, अभिलेख, भग्नावशेष, भग्नावशेष हो जाएगा आपका यहाँ पर, लेकिन साहित्य नहीं होगा। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर ए वाला जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर यहाँ पर जो है तीन नंबर में आता है, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि पहली बार हड़प्पा को किस वर्ष उत्खनित किया गया था, तो उन्नीस सौ इक्कीस में, उन्नीस सौ चौबीस में, उन्नीस सौ सत्ताईस या फिर उन्नीस सौ तीस में, है ना। तो तीन नंबर सवाल का जवाब लगाना है सही बच्चे को, जल्दी जल्दी आप लोग आंसर बताइएगा। चलिए बहुत ही बढ़िया, तो काफी बच्चों का आंसर काफी शानदार है। जो बच्चे अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए बाबू जल्दी से लाइक कीजिएगा, अपने प्यारे मित्रों के साथ जरूर से एक बार साझा कर दीजिए इस क्लास को, ताकि सारे जो आपके फ्रेंड हैं इस क्लास को ज्वाइन कर पाएं और उनको बहुत ज्यादा फायदा मिले इस क्लास से। ठीक है, तो यहाँ पर जो है तीसरा नंबर सवाल आ चुका है, इस प्रश्न का जवाब होगा आपका यहाँ पर उन्नीस सौ इक्कीस, नाइनटीन ट्वेंटी वन में जो है पहली बार हड़प्पा को उत्खनित किया गया था, उत्खनन वहां पर स्टार्ट हुआ था। तो ऑप्शन नंबर ए वाले राइट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर जो है चार नंबर में आता है कि हड़प्पा सभ्यता भारत के किस भाग में विकसित हुई थी। तो यहाँ पर हड़प्पा सभ्यता जो विकसित हुआ था इसका तीन नाम है, आप लोग को पता होना चाहिए। ठीक है, हड़प्पा सभ्यता क्यों नाम था इसका, तो हड़प्पा सभ्यता नाम होने के पीछे एक कारण है कि सबसे पहली बार जो है हड़प्पा में ही खुदाई हुई थी, वहां पर ही जो है उत्खनित किया गया था। दूसरा नाम इसका जो है सिंधु सभ्यता है। ठीक है, सिंधु सभ्यता क्यों नाम है इसका, तो इसका नाम इसलिए है क्योंकि सिंधु नदी के किनारे जो है ये हड़प्पा सभ्यता जो है खोजा गया था, इसकी वजह से इसको जो है सिंधु घाटी सभ्यता भी बोलते हैं। ठीक है, और तीसरा यहाँ पर इसको बोलते हैं कांस्य युग सभ्यता, कांस्य युग सभ्यता बोलते हैं। तो ये क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है पहली बार जो है कांस्य का उपयोग किया गया था। कैसे किया गया था, तो लोहा और तांबा को जो है यहाँ पर मिला करके, लोहा और तांबा करके जो है ये जो एलिमेंट है, ये जो आपको धातु दिख रहा है इसको मिला करके कांस्य बनाया गया था, और यहाँ पर जो है कांस्य बनाने का काम हड़प्पा सभ्यता में ही हुआ था। ठीक है, तो इसलिए कांस्य युग सभ्यता भी इसको बोलते हैं। तो ये आपको बताना है कि कौन से भाग में विकसित हुआ था भारत के, तो दक्षिण, पूर्वोत्तर, पश्चिमोत्तर या फिर मध्य भारत। ठीक है, तो यहाँ पर चार नंबर सवाल का जवाब लगाना है। क्लियर है सही बच्चे, जल्दी जल्दी आप लोग यहाँ पर आंसर बताएंगे कि इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर ये क्या होंगे बाबू। क्लियर है, चलिए बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, क्या बात है। तो काफी बच्चे शानदार आंसर दे रहे हैं यहाँ पर। तो चार नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा राइट आंसर पश्चिमी उत्तर, ऑप्शन नंबर सी वाले आपके बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आ जाता है आपके यहाँ पर जो है पांच नंबर में, जिसमें पूछा गया कि लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? तो सिंध नदी के किनारे, व्यास नदी के किनारे, या फिर भोगवा, या फिर रावी। जल्दी से आप लोग यहाँ पर जवाब लगाएंगे। पांच नंबर सवाल का जवाब क्या होगा, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, तो यहाँ पर जो है पांच नंबर सवाल का जो जवाब होगा राइट आंसर भोगवा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आ जाता है आपका यहाँ पर छह नंबर में, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि मौर्य साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था? बिंदुसार था, चंद्रगुप्त मौर्य था, या फिर यहाँ पर जो है आप देख पा रहे हैं अशोक था, या फिर महेंद्र था। आप लोग यहाँ पर छह नंबर सवाल का जवाब लगाएंगे, ठीक है। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? तो राइट आंसर जो हो जाएंगे छह नंबर सवाल में ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे आपके Chandragupta Maurya, option number B वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए सोनू कुमार जी बहुत बढ़िया आंसर। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर जो है सवाल आ जाता है सात नंबर में, पूछा गया कि कनिष्क का राज्यारोहण तिथि जो है वो क्या था, वो कौन सा तिथि था? अड़तालीस ईस्वी था, अठहत्तर ईस्वी था, ठीक है, अड़तालीस अठासी ईस्वी था, या फिर अंठानवे ईस्वी था। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएंगे? तो सात नंबर सवाल का जो जवाब होगा करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे अठहत्तर ईस्वी, सेवेंटी एट ईस्वी जो है आपके यहाँ पर correct answer option number B में हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगला सवाल आ जाता है आपके यहाँ पर आठ नंबर में कि धम्म महामात्रों को किसने नियुक्त किया था, ठीक है, किसने नियुक्त किया था? चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक या फिर कनिष्क। जवाब लगाइए। आठ नंबर सवाल में जो है आप लोग का कौन सा ऑप्शन सही होगा? ए होगा, बी होगा, या फिर सी होगा, या फिर आपके डी हो जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर जो जवाब हो जाएंगे आठ नंबर सवाल में, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपके यहाँ पर Ashok, option number C correct answer हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाता है यहाँ पर नौ नंबर में कि मौर्यकालीन टकसाल का प्रधान कौन था? मौर्यकालीन टकसाल का जो प्रधान था वो कौन था? कोषाध्यक्ष, मुद्राध्यक्ष, पनियाध्यक्ष या फिर लक्षणाध्यक्ष। नौ नंबर सवाल का जवाब आप लोग को जल्दी से बताना है यहाँ पर। इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएंगे आपके करेक्ट आंसर ये क्या होंगे बाबू, आप लोग को जल्दी से बता देना है, ठीक है। और जितने भी प्यारे बच्चे हैं अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए जल्दी से लाइक करेंगे, शेयर करेंगे अपने प्यारे मित्रों के साथ इस क्लास को, जो आपके क्लास में ट्यूशन मेट जो आपके ग्रुप है सभी के साथ शेयर कीजिएगा। और जो बच्चे नए हैं इस क्लास में सही बच्चे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कीजिएगा। साथ में आप लोग Telegram जो है चैनल है उसको लिंक जो है ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका दिया गया है, ठीक है। तो नौ नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे लक्षणाध्यक्ष, ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाता है यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा दस नंबर में पूछा गया दस नंबर सवाल आपसे कि अर्थशास्त्र और इंडिका के इंडिका से किस राजवंश के विषय में जो है जानकारी मिलती है, ठीक है। मौर्य वंश का जानकारी मिलता है, कुषाण वंश का, सातवाहन वंश का या फिर गुप्त वंश का। दस नंबर सवाल का जवाब लगाना है, ठीक है। चलिए जवाब लगाइएगा जल्दी से। दस नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बाबू यहाँ पर मौर्य वंश, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर जो है ग्यारह नंबर में सवाल आ जाते हैं, जिसमें आपसे पूछा गया कि बिंबिसार का संबंध किस वंश से था? बिंबिसार का संबंध जो है कौन से वंश से था? हर्यक वंश से संबंध था, गुप्त वंश से, ठीक है, या फिर यहाँ पर एक दो ऑप्शन और है आपके, मौर्य वंश या फिर इनमें से कोई भी नहीं। तो बच्चों राइट आंसर क्या हो जाएंगे, ग्यारह नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा हिरण्यक वंश से संबंध था बिंबिसार का, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट हो जाएंगे यहाँ पर। उसके बाद अगला सवाल आ जाता है आपका यहाँ पर बारह नंबर में, जिसमें पूछा गया कि महाभारत किसने लिखा है, ठीक है। महाभारत जो है वो किसने लिखा है बाबू, तो वाल्मीकि ने लिखा है, मनु, कौटिल्य या फिर महर्षि वेदव्यास ने लिखा है। तो सही बच्चे आंसर करेंगे। बारह नंबर सवाल का जो जवाब होगा आपका करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे, तो इस प्रश्न का उत्तर है महर्षि वेदव्यास लिखे थे महाभारत को। महाभारत कितने दिनों तक चला था बाबू, तो अठारह दिन तक चला था। और कौन जीते थे इस महाभारत को, तो पांच पांडव जीते थे, ठीक है, पांच पांडव, ठीक है। तो पांडव का नाम क्या है, ठीक है, पांच पांडवों का नाम क्या है, आप लोग जो है सीक्वेंस में आप लोग बताइएगा मुझे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। उसके बाद अगले सवाल की ओर हम लोग चलते हैं तेरह नंबर में। इसमें आपसे पूछा गया है कि महा महाभारत के आदि पर्व के किस अध्याय में भीष्म द्वारा आठ प्रकार के विवाहों का वर्णन किया गया है। प्रथम में किया गया है, बावनवें में, एक सौ दोवें या फिर सौवें में इसका जो है जिक्र किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर तेरह नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे, तो इस प्रश्न का जो उत्तर है राइट आंसर ये हो जाएगा एक सौ दो में, ऑप्शन नंबर सी वाले आपके बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा आप लोग यहाँ पर जो है चौदह नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया है कि श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर किसने विचार व्यक्त किए हैं। यहाँ पर जो है महात्मा गांधी जी हो जाएंगे, विवेकानंद जी हो जाएंगे, बाल गंगाधर तिलक हो जाएंगे, यहाँ पर यहाँ जो है यहाँ पर जो जवाब होंगे इनमें से सभी हो जाएंगे, ठीक है। तो बच्चों राइट आंसर क्या होगा जल्दी से बताना है सही बच्चे को, चलिए जल्दी जल्दी बताइए। सितारा खातून जी बहुत बढ़िया आंसर, सोनू जी क्या बात है बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो यहाँ पर जो है चौदह नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा राइट आंसर इनमें से सभी, महात्मा गांधी जी भी थे, विवेकानंद जी भी थे, बाल गंगाधर तिलक भी थे, यहाँ पर जो विचार व्यक्त किए थे श्रीमद् भागवत गीता के महत्व पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी आपके यहाँ पर राइट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद अगला सवाल आ जाता है आपके स्क्रीन पे पंद्रह नंबर में कि दुर्योधन की माँ कौन थी। दुर्योधन की माँ जो थी वो कौन थी बाबू, यहाँ पर गांधारी थी, कुंती थी, माद्री थी या फिर सत्यवती थी, है ना। तो जवाब लगाना है, जल्दी से आंसर बताइएगा आप लोग यहाँ पर। पंद्रह नंबर सवाल का जवाब क्या होगा आपका, क्लियर है, तो बहुत बढ़िया। देखिए यहाँ पर पंद्रह नंबर सवाल का जो जवाब होगा राइट आंसर ये हो जाएगा गांधारी। दुर्योधन की माँ का नाम था गांधारी, तो ऑप्शन नंबर ए को आप लोग यहाँ पर करेक्ट कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अगला सवाल आ जाते हैं आपके यहाँ पर, ठीक है। चलिए सवाल देखिएगा यहाँ पर जो है सवाल है स्तूप का संबंध किस धर्म से है। जो स्तूप था, ठीक है, स्तूप जो है वो आ, किस धर्म से संबंधित है, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। कुसुम कुमारी जी बहुत बढ़िया, वेरी गुड, जल्दी जल्दी आंसर बताइए। बौद्ध धर्म हो जाएंगे, जैन धर्म हो जाएंगे, या फिर यहाँ पर देखिएगा ब्राह्मण धर्म होगा या फिर ईसाई धर्म होगा। तो सही बच्चे को जल्दी जल्दी आंसर करना है यहाँ पर, ठीक है। सोलह नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे, तो इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा सोलह नंबर सवाल का जवाब हो जाएंगे आपके करेक्ट आंसर बौद्ध धर्म होगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए को क्या कर लेंगे हम लोग, राइट आंसर कर लेंगे। उसके बाद अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाता है यहाँ पर जो है सत्रह नंबर में पूछा गया कि महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ पर हुई थी, लुम्बिनी में हुई थी, ठीक है, बोध गया में, सारनाथ में या फिर कुशीनगर में। सत्रह नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बाबू राइट आंसर बोध गया में हुआ था। ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। सत्रह नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा आपका यहाँ पर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सवाल जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा अठारह नंबर में, इसमें पूछा गया कि बुद्ध का सारनाथ में दिया गया प्रथम प्रवचन क्या कहलाता है? बुद्ध के द्वारा जो है, बुद्ध के द्वारा सारनाथ में दिया गया था प्रथम प्रवचन, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, धर्म परिवर्तन बोल रहे हैं, या फिर जो है धर्म चक्र परिवर्तन बोल रहे हैं, धर्म समागम बोल रहे हैं, या फिर मध्य समागम बोल रहे हैं, है ना। तो अठारह नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे? आप सही बच्चे जल्दी से आंसर बताइए। काजल कुमारी जी लेट हो चुके हैं, कोई बात नहीं, जल्दी से आंसर कीजिए, ठीक है। बहुत शानदार प्रश्न आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं, ठीक है, सभी बच्चे आंसर कीजिएगा, आपको भी बहुत मजा आएगा, ठीक है। और इस तरह का क्लास आपको डेली मिलता है, तो डेली आप लोग जो है सुबह शाम क्लास आप लोग करिएगा, ठीक है, ताकि आप लोग जो है सारे प्रश्नों को बढ़िया से जो है एकदम रिवीजन करें और बढ़िया से जो भी कॉन्सेप्ट, जो भी आपका जो है सिलेबस है वो आप लोग जो बताया गया है मेरे द्वारा वो आप लोग बढ़िया से कंप्लीट करें, ठीक है। तो बाबू यहाँ पर जो है अठारह नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का उत्तर होगा धर्म चक्र परिवर्तन, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी वाले आपके बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद अगला सवाल आ जाते हैं आपके स्क्रीन पे। यहाँ पर पूछा गया कि उन्नीस नंबर में कि वाणभट्ट ने कादम्बरी ग्रंथ में किस संप्रदाय का उल्लेख किया है? यहाँ पर जो है काश्मीर शैव होगा, लिंगायत होगा, कापालिकी कपालिक होगा या फिर पाशुपत होगा, है ना। तो उन्नीस नंबर सवाल जो आप लोग देख पा रहे हैं, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सही बच्चे आंसर बताएंगे। चलिए बहुत बढ़िया। और जो बच्चे अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए बाबू जल्दी से सही बच्चे लाइक कीजिएगा, ठीक है। फटाफट से आप लोग लाइक करेंगे क्लास को अपने प्यारे मित्रों के साथ, जो आपके क्लासमेट, ट्यूशन मेट, जो आपके ग्रुप हैं, सभी के साथ एक बार शेयर करेंगे क्लास को। और जो बच्चे नए हैं इस जो है क्लास में, इस चैनल पे आप लोग नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कीजिएगा, ताकि इसी तरह का और भी जो क्लासेस आपको दिए जाते हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, मैथ जो है आपका होम साइंस, ठीक है, साइकोलॉजी, ये आप लोग को जो है क्लासेस आप लोग को टाइम टू टाइम मिलते रहे और आप लोग को नोटिफिकेशन मिलता रहे, ठीक है। तो जवाब आप लोग को लगाना है यहाँ पर उन्नीस नंबर में, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका पाशुपत, ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाएगा यहाँ पर बीस नंबर में कि बौद्ध परंपरा में अशोक ने जो है कितने स्तूप बनवाए थे? तो यहाँ पर जो है सौ होगा, पचास हजार, चौसठ हजार या फिर चौरासी हजार, ठीक है। तो बीस नंबर सवाल का जवाब लगाइएगा जल्दी से सही बच्चे। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, क्या बात है। यहाँ पर जो है बीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का उत्तर होगा चौरासी हजार, option number D correct answer हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल, नेक्स्ट सवाल आपके स्क्रीन पे यहाँ पर इक्कीस नंबर में आता है कि तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? राजगिरा में हुआ था, ठीक है, या फिर यहाँ पर देखिएगा पाटलिपुत्र में हुआ था, कुंडलवन वैशाली में हुआ था, है ना। तो जल्दी जल्दी आप लोग को आंसर बताना है। पाटलिपुत्र को आज हम लोग किस किस नाम से जानते हैं? पटना के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो ये आप लोग बढ़िया से याद रखिएगा, ये भी प्रश्न आपके ऑब्जेक्टिव में आते हैं, ठीक है ना। तो इक्कीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का जो उत्तर होगा राइट आंसर ये हो जाएंगे पाटलिपुत्र बाबू, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। ओके, now next सवाल देखिएगा यहाँ पर जो है बाईस नंबर में सवाल आ जाते हैं आपके यहाँ पर। बाईस नंबर सवाल क्या कर रहा है आपका यहाँ पर कि महात्मा बुद्ध का जन्म स्थान कहाँ है? महात्मा बुद्ध जी का जन्म स्थान कहाँ पर है? नालंदा में, पावापुरी में, बोधगया में या फिर कपिल वस्तु में? जवाब लगाइएगा। बाईस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा आपका, ठीक है। फटाफट से सही बच्चे आंसर बताएंगे। यहाँ पर इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएगा करेक्ट आंसर ये क्या होंगे? चलिए देखिए काफी शानदार प्रश्न है और इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा बाबू यहाँ पर Kapil Vastu, option number D वाले करेक्ट आंसर आपके यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे। सवाल जो आपके स्क्रीन पर आ रहा है यहाँ पर तेईस नंबर में, कह रहा है कि दिल्ली से दौलताबाद किस शासक ने राजधानी परिवर्तित की थी? तो यहाँ पर जो है बलबन ने की थी परिवर्तित, ठीक है, मोहम्मद बिन तुगलक, अलाउद्दीन खिलजी या फिर यहाँ पर अकबर। जवाब लगाइए। तेईस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएंगे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। तो तेईस नंबर जो सवाल आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बाबू Mohammad bin Tughlaq, option number B वाले करेक्ट आंसर आपके हो जाएंगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर आता है यहाँ पर जो है चौबीस नंबर में कि अलबरूनी भारत में जिस शताब्दी में आया था वह थी, ठीक है, वह ग्यारहवीं थी, ग्यारहवीं शताब्दी थी, दसवीं थी, चौदहवीं थी या फिर सत्रहवां था। चौबीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का जवाब क्या होगा? सही बच्चे जल्दी जल्दी जो है आंसर करेंगे, ठीक है, फटाफट से आंसर बताइए। यहाँ पर चौबीस नंबर सवाल का जवाब क्या होगा? तो राइट आंसर आपके यहाँ पर जो है ग्यारहवीं हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए वाला करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगला सवाल आपके स्क्रीन पर आ जाता है यहाँ पर पच्चीस नंबर में। पच्चीस नंबर सवाल कर रहा है कि तह, तहकीक हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत मिलता है, लिखा हुआ है, तो बताइएगा अलबरूनी का लिखा हुआ है, ठीक है, अब्दुल रजाक का, फहान या फिर मार्को पोलो का यात्रा वृत्तांत लिखा हुआ है। तो यहाँ पर 25 नंबर सवाल का जवाब लगाइएगा। यात्रा वृत्तांत का मतलब क्या होगा? जैसे कि आप लोग कहीं घूमने जाते हैं और घूमने के बाद आप लोग जो चीज़ देखते हैं, जो चीज़ आप लोग ऑब्जर्व करते हैं, जो चीज़ आप लोग यहाँ पर जो है देख देखते हुए जो है उसको देखते हैं कि हाँ ये चीज़ यहाँ पर है, वो चीज़ वहाँ पर है, इससे ये चीज़ होता है, यहाँ पर ये जो है काम किया जा रहा है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ का जो है आप लोग अगर बुक में लिख देंगे या फिर किताब जो है आप लोग लिख देंगे कहीं पे, तो उसी को यात्रा वृत्तांत बोला जा रहा है, ठीक है। तो तहकीक हिंद में किसका यात्रा वृत्तांत लिखा हुआ है, यही आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर जो है चौबीस नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे? तो काफी बच्चों का आंसर है अलबरूनी का, बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। यहाँ पर पच्चीस नंबर सवाल का जवाब बिल्कुल सही है, अलबरूनी, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल देखेंगे आप लोग यहाँ पर जो है आ जाता है छब्बीस नंबर में सवाल कि मध्ययुगीन यात्रियों का सरताज किस यात्री को कहा जाता है, ठीक है। सवाल काफी इंपॉर्टेंट है तो ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर अलबरूनी हो जाएंगे, मार्को पोलो, बर्नियर या फिर इब्न बतूता। छब्बीस नंबर सवाल में जवाब क्या हो जाएंगे आपके यहाँ पर? तो राइट आंसर हो जाएंगे बाबू मार्को पोलो। मार्को पोलो आप लोग के यहाँ पर दिख रहे होंगे ऑप्शन नंबर बी में, तो ये आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगला सवाल आ जाता है आपका यहाँ पर सत्ताईस नंबर में कि हुमायूं के दरबार में कौन अफ्रीकी यात्री जो है भारत आया था? अब्दुल रजाक आया था, अलबरूनी आया था, बर्नियर आया था या फिर इनमें से कोई भी नहीं। सत्ताईस नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे? सही बच्चे जल्दी जल्दी आंसर कीजिएगा और अपने प्यारे मित्रों के साथ जो है जरूर से एक बार इस क्लास को शेयर करेंगे। जो बच्चे लाइक नहीं किए क्लास को जल्दी से लाइक कीजिएगा बाबू, ठीक है। लाइक करना नहीं भूलेंगे, आपका लाइक मेरे लिए मोटिवेशन का काम करता है, तो सही बच्चे लाइक जरूर से करेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो है सत्ताईस नंबर सवाल का जवाब हो जाएगा राइट आंसर, इनमें से कोई भी नहीं, option number D correct answer हो जाएंगे यहाँ पर। अगले सवाल की ओर आप लोग यहाँ पर बढ़ेंगे। सवाल जो है अट्ठाईस नंबर में कि तलवंडी किसका जन्म स्थान है? तो यहाँ पर जवाब क्या होगा? कबीर जी का, नानक जी का, रैदास जी का या फिर मीरा जी का। यहाँ पर जो है अट्ठाईस नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे? सही बच्चे जल्दी जल्दी आप लोग आंसर कीजिएगा, ठीक है। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा Nanak ji, option number B वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा, सवाल आपके यहाँ पर आ जाते हैं उनतीस नंबर में कि आइन ए अकबरी किसने लिखा है? आइन ए अकबरी जो है वो किसने लिखा है? बदायूनी ने लिखा है यहाँ पर, ठीक है, बदायूनी ने लिखा है, अबुल फजल ने लिखा है, फैजी ने लिखा है या फिर बाबर ने लिखा है। उनतीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, इस प्रश्न का जवाब क्या होगा? सही बच्चे जल्दी जल्दी आप लोग आंसर कीजिएगा, ठीक है। उनतीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, इस प्रश्न का जवाब होगा बाबू Abul Fazal, option number B वाले करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, सवाल देखिएगा, सवाल आपका यहाँ पर आ जाता है तीस नंबर में। इसमें आपसे पूछा गया है कि प्रथम सहस्त्र बदी में जो व्यापारी समुद्र के रास्ते जो है पश्चिमी भारत में आए थे वे कौन थे? पुर्तगाली थे, अरब थे, अंग्रेज या फिर फ्रांसीसी थे? तीस नंबर सवाल का जवाब क्या होगा आपका, ठीक है, फटाफट से आंसर करेंगे आप लोग जल्दी से। चलिए, बहुत ही कमाल का आंसर आप सही बच्चों की तरफ से, वेरी गुड। तो यहाँ पर जो जवाब होगा आपका बिल्कुल सही उत्तर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे यहाँ पर अरब, ठीक है, अरब जो है, अरब जिनका आया है बिल्कुल सही है, अरब आपका राइट आंसर होगा। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है, अगला सवाल जो आपके स्क्रीन पर है इकतीस नंबर में, ठीक है, इसमें आपसे क्या पूछा गया कि महाराष्ट्र के संत कौन थे? महाराष्ट्र के संत कौन थे? तुकाराम जी थे, ठीक है, राम रामदास थे, ज्ञानेश्वर थे या फिर इनमें से सभी थे। इकतीस नंबर जो सवाल आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का जो जवाब होगा राइट आंसर ये हो जाएंगे, इनमें से सभी थे। तुकाराम भी महाराष्ट्र के संत थे, रामादास भी महाराष्ट्र के संत थे, ज्ञानेश्वर भी महाराष्ट्र के संत थे। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर जो है सही उत्तर होगा। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर जो आ जाता है आपके स्क्रीन पे बत्तीस नंबर में सवाल कि बलवन की पुत्री, बलवन यहाँ पर जो होगा बलवन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, बलवन की पुत्री का विवाह किस सूफी संत के साथ हुआ था? निजामुद्दीन औलिया के साथ, फरीदुद्दीन गंज शकर के साथ, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के साथ या फिर मोइनुद्दीन चिश्ती के साथ। यहाँ पर जो है बत्तीस नंबर सवाल का जवाब क्या होगा? सही बच्चे जल्दी से आप लोग आंसर करेंगे। यहाँ पर बत्तीस नंबर जो सवाल आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, इस प्रश्न का जवाब होगा फरीउद्दीन गंज शकर, ऑप्शन नंबर जो है बी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। अगला सवाल की ओर आप लोग यहाँ पर बढ़ेंगे। तैंतीस नंबर में पूछा गया आपसे कि किस भक्ति भक्ति संत ने अपने संदेश के प्रचार के लिए सबसे पहले हिंदी का प्रयोग किया था, ठीक है। तो हिंदी का प्रयोग किसने सबसे पहले किया था? दादू ने किया था, कबीर ने किया था, रामानंद ने किया था या फिर तुलसीदास ने किया था। तैंतीस नंबर सवाल का जवाब क्या होगा? सही बच्चे जल्दी से आप लोग आंसर बताएंगे, ठीक है ना। यहाँ पर इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएंगे करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे रामानंद, ऑप्शन नंबर सी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। और उसके बाद अगला सवाल आ जाता है यहाँ पर चौंतीस नंबर में कि तलवंडी आ, किसका जो है जन्म स्थान है? ननकाना साहिब, ठीक है। तो यहाँ पर ननकाना साहिब जिसको बोला जा रहा है तलवंडी को, यहाँ पर जो है किनका जन्म स्थान है? कबीर जी का, नानक जी का, रैदास या फिर मीरा जी का। यहाँ पर चौंतीस नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बाबू यहाँ पर नानक जी का, ऑप्शन नंबर जो है बी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा आप लोग यहाँ पर जो है पैंतीस नंबर में सवाल आ जाता है आपका कि हम्पी किस साम्राज्य से संबंधित है? हम्पी जो है वो कौन से राज्य से, साम्राज्य से संबंधित है? यहाँ पर मौर्य साम्राज्य, गुप्त साम्राज्य, बहमनी साम्राज्य या फिर विजयनगर साम्राज्य। पैंतीस नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे? जल्दी जल्दी आप लोग आंसर बताइएगा यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएंगे। और जो बच्चे अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं किए जल्दी से लाइक कीजिएगा, प्यारे मित्रों के साथ एक बार शेयर कीजिएगा। जो बच्चे नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल पे सेलेक्ट कीजिएगा। साथ में आप लोग Telegram चैनल भी ज्वाइन कीजिएगा जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपका दिया गया है, ठीक है। यहाँ पर जो है पैंतीस नंबर सवाल का जवाब होगा राइट आंसर विजयनगर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर जो है छत्तीस नंबर में आता है, इसमें आपसे पूछा गया है कि हरिहर और बुका ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की थी, कब की थी, ये आपसे सवाल है, ठीक है। तो कब की थी आप लोग जल्दी से बताइए। इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा? तेरह सौ छत्तीस हो जाएगा, बारह सौ छत्तीस, ग्यारह सौ छत्तीस या फिर चौदह सौ छत्तीस। छत्तीस नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे, जल्दी जल्दी बताइएगा आप लोग यहाँ पर। इस प्रश्न का उत्तर होगा तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में जो है यहाँ पर हरिहर और बुका ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना जो है की थी। तो ऑप्शन नंबर ए वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएंगे, ठीक है। अगले सवाल की ओर आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। सैंतीस नंबर में कि आयंगर व्यवस्था संबंधित थी। आयंगर व्यवस्था जो है वो संबंधित किससे थी? मुगल साम्राज्य से, विजयनगर साम्राज्य से, बहमनी साम्राज्य से या फिर दिल्ली सल्तनत से। यहाँ पर सैंतीस नंबर जो सवाल आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं, इस प्रश्न का जवाब क्या होगा, जल्दी जल्दी आप लोग यहाँ पर बताइएगा, ठीक है। फटाफट से आप लोग आंसर बताएंगे यहाँ पर जल्दी से। वेरी गुड, बहुत बढ़िया बच्चे, वेरी नाइस, क्या बात है। काफ़ी बच्चों का सवाल का जवाब बहुत ही शानदार आ रहा है। यहाँ पर सैंतीस नंबर सवाल का जो जवाब है यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी दे रहे हैं काफ़ी बच्चे, वेरी गुड। तो यहाँ पर इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएगा बाबू राइट आंसर ये हो जाएंगे आपके विजयनगर साम्राज्य से, ऑप्शन नंबर बी वाले जिनका आ रहा है बिल्कुल सही है। आगे बढ़ेंगे, सवाल जो आएगा आपका यहाँ पर अड़तीस नंबर में पूछा गया है कि राजा मौजले कद का है, मोटा होने की अपेक्षा पतला है, उसके चेहरे पर चेचक का दाग है, वह अत्यंत न्यायप्रिय है। कृष्ण देवराय के संबंध में यह कथन किसका कहा गया है, ठीक है। कृष्ण देवराय के संबंध में यह कथन किसका है, कौन बोला है ऐसा, ठीक है। तो यहाँ पर जो निकोला कॉन्टी ने बोला है, फर्नाओ नुनीज ने बोला है, अब्दुल रजाक या फिर डेमिगोस पैस ने बोला है। तो अड़तीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, इस प्रश्न का जवाब होगा बाबू राइट आंसर ये हो जाएंगे आपके यहाँ पर डेमिगोस पैस। डेमिगोस पैस ने बोला है, ये किनके लिए बोला है, कृष्ण देवराय के लिए बोला है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी वाला बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिएगा, यहाँ पर जो है सवाल आ जाते हैं उनचालीस नंबर में पूछा गया आपसे कि कौन सा विदेशी यात्री घोड़ों का व्यापारी था, ठीक है। घोड़ों का व्यापारी कौन था बाबू, तो अफनासी निकितन था, फर्नाओ नुनीज था, निकोलो कॉन्टी या फिर ए और बी दोनों थे। तो यहाँ उनचालीस नंबर सवाल का जो जवाब होगा राइट आंसर ये हो जाएंगे अफनासी निकेतन और आपके यहाँ पर जो है फर्नाओ नुनीज दोनों हो जाएंगे। तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी हमारा जो है यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद अगला सवाल देखिएगा आप लोग यहाँ पर जो है सवाल आ जाते हैं चालीस नंबर में। चा, चालीस नंबर सवाल क्या कह रहा है कि सर्वप्रथम विजयनगर आने वाला विदेशी यात्री कौन था, निकोला कॉन्टी था, अब्दुल रज्जाक था, ठीक है। या फिर यहाँ पर देखिएगा और भी ऑप्शन आपके हैं, डेमिगोस पैस था या फिर फर्नाओ नुनीज था। आप लोग जल्दी से बताइए कि चालीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है इस प्रश्न का जवाब क्या होंगे। तो राइट आंसर निकोलो कॉन्टी हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर ए वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। और उसके बाद देखिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पर आ जाएगा, ठीक है। सवाल कर रहा है इकतालीस नंबर में कि हरिहर एवं बुका किस वंश के शासक थे, ठीक है। तो बाबू यहाँ पर जो है अजय, जितने भी बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं सही बच्चे आंसर करेंगे। और अजय स्पेशली आप जल्दी से आंसर करें। इकतालीस नंबर सवाल का जवाब संगम वंश होगा, सालू वंश होगा, तुलु वंश होगा या फिर अरावीडु वंश होगा। इकतालीस नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे, जल्दी जल्दी आप लोग यहाँ पर आंसर करेंगे, ठीक है। इस प्रश्न का जो उत्तर हो जाएगा बाबू राइट आंसर संगम वंश होगा, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद अगला सवाल आ जाता है आपका यहाँ पर बयालीस नंबर में कि मुगल कालीन ऐतिहासिक स्रोतों में शामिल थे कौन शामिल थे, ऐतिहासिक ग्रंथ, सरकारी तथा गैर सरकारी दस्तावेज, उस कलांश में बनी इमारतें एवं स्मारक या फिर उपयुक्त में से सभी। बयालीस नंबर सवाल का जवाब क्या हो जाएंगे आपके यहाँ पर, तो इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएंगे बिल्कुल करेक्ट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे, उपयुक्त में से सभी शामिल थे यहाँ पर, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद अगले सवाल की ओर आप लोग यहाँ पर बढ़ेंगे। तैंतालीस नंबर में पूछा गया आपसे कि भूखमरी और महामारी के बावजूद 1600 से 1700 के बीच भारत की आबादी करीब हो गई थी, ठीक है। तो भारत की आबादी जो है करीब कितना हो गई थी, तैंतालीस नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके राइट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे, ध्यान दीजिएगा। इस प्रश्न का उत्तर है पांच करोड़, ठीक है। कब का बात किया जा रहा है, सोलह सौ से सत्रह सौ के बीच में जो है यहाँ पर जो भारत का जो जनसंख्या था, जो आबादी था, वो पांच करोड़ था, ठीक है। तो पांच करोड़ था ये तो आप लोग को पता चल चुका है, लेकिन अभी का टाइम पे कितना है 2024 में अगर देखा जाए तो अभी जो है आ, कितना हो गया है हमारे भारत का आबादी, तो वो जो है एक सौ बयालीस या फिर जो है चौवालीस करोड़ के आसपास है, ठीक है। तो एक सौ बयालीस या चौवालीस करोड़ के आसपास जो यहाँ पर अप्रोक्स आपको बताया जा रहा है, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो इतने समय में इतना जो है हमारे आबादी का जो है बढ़ोतरी हुआ है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, सवाल देखिएगा। सवाल जो आपका यहाँ पर चौवालीस नंबर में आता है, जिसमें आपसे पूछा जा रहा है, क्या पूछा जा रहा है बच्चे आपसे यहाँ पर, ठीक है। सवाल है कि मुगल काल में एक सामूहिक ग्रामीण समुदाय का हिस्सा हुआ करते थे, ठीक है। तो वो कौन हुआ करते थे, पत्रकार, पटवारी और पंचायत, खेतिहर, किसान, पंचायत और गांव का मुखिया, या फिर जो है विदायम, डॉक्टर तथा साहूकार, या फिर किसान, अध्यापक तथा पंडित, है ना। तो चौवालीस नंबर सवाल का जवाब आपको लगाना होगा, ठीक है। तो जल्दी जल्दी आंसर बताइए यहाँ पर इस प्रश्न का जो जवाब होंगे करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे आपके, जल्दी जल्दी बताना है, ठीक है। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बाबू राइट आंसर खेतीहर, किसान, पंचायत और गांव का मुखिया, जिसको मुकद्दम भी बोलते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी वाले राइट आंसर हो जाएंगे आपके। उसके बाद अगले सवाल की ओर आप लोग यहाँ पर बढ़ेंगे। पैंतालीस नंबर सवाल का रहा है कि राजस्थान और महाराष्ट्र दोनों प्रांत भारत के जिस भाग में आते हैं वो कौन से भाग हैं, ठीक है। राजस्थान और महाराष्ट्र जो है कौन से एरिया में आता है, जैसे कि अभी आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे इस तरह से जो है भारत का नक्शा आप लोग को यहाँ पर बना करके थोड़ा सा रफ में ही बता रहे हैं, ठीक है। तो इस एरिया में जो है क्या होगा, तो इस एरिया में जो है राजस्थान और महाराष्ट्र दोनों प्रांत आपको देखने को मिलता है, ठीक है। तो आप लोग को बताना है यहाँ पर कि ये जो है कौन से भाग में आ जाएगा, पश्चिमी में आएगा, पूर्वी में आएगा, दक्षिणी में आएगा या फिर उत्तरी में आएगा, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग मैप देखते होंगे तो मैप जो है नॉर्थ साउथ इस तरह से जो आपको देखा दिखाया जाता है, ठीक है, मैप। तो आप लोग बताइए यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से बताना सही बच्चे को फटाफट से। ओके, क्या बात है, देखिए यहाँ पर जवाब क्या होंगे बाबू, तो पैंतालीस नंबर सवाल का जवाब होगा पश्चिमी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये क्या होता है आपका ईस्ट और यहाँ पर जो है वेस्ट होता है, ठीक है। तो वेस्ट यहाँ पर जो है पश्चिमी हो जाएगा। तो इस एरिया में आप लोग को देखने को मिल रहा होगा। तो ऑप्शन नंबर जो है ए वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। अगला सवाल देखिएगा यहाँ पर आ जाता है आपका छियालीस नंबर में कि अकबर ने अबुल फजल से अपने स्वयं के काल का इतिहास लिखवाया। प्राचीन काल में ऐसी परंपरा जो थी वो कहाँ पर थी, चीन में था, यूनान में था, रोम में या फिर इंग्लैंड में था। छियालीस नंबर सवाल का जवाब लगाना है सही बच्चे को, ठीक है। तो फटाफट से आप लोग आंसर बताएंगे यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब क्या हो जाएगा बाबू, राइट आंसर जल्दी जल्दी बताइएगा, ठीक है। तो छियालीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है इस प्रश्न का जवाब हो जाएगा आपका चीन, ऑप्शन नंबर ए वाले करेक्ट आंसर हो जाएंगे। और उसके बाद अगला सवाल आ जाता है आपका यहाँ पर सैंतालीस नंबर में कि औरंगजेब का संबंध किस सूफी सिलसिले से था। औरंग औरंगजेब का संबंध जो है कौन से आ, किस सूफी सिलसिले से था? चिश्ती, सुहरावर्दी, कादरी या फिर नक्शबंद। यहाँ पर सैंतालीस नंबर सवाल जो आपके स्क्रीन पर है, इस प्रश्न का जो जवाब हो जाएंगे आपके राइट आंसर ये हो जाएंगे प्यारे बच्चे, ध्यान दीजिएगा। इस प्रश्न का उत्तर है नक्शबंद, ऑप्शन नंबर डी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएंगे। उसके बाद देखिएगा अगला सवाल आपके स्क्रीन पर आ जाएगा यहाँ पर अड़तालीस नंबर में कि ताजमहल किस नदी के किनारे स्थित है? ताजमहल जो है वो कौन से नदी के किनारे स्थित है? सोन, यमुना, गोमती या फिर गंगा। अड़तालीस नंबर सवाल का जो जवाब होगा राइट आंसर ये हो जाएगा यमुना। यमुना नदी के जो है के किनारे जो है ना वो ताजमहल स्थित है। आप लोग यहाँ पर बढ़िया से याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर आपके हो जाएंगे। अगले सवाल की ओर आप लोग यहाँ पर ध्यान दीजिएगा। उनचास नंबर सवाल है आपका कि स्थापत्य कला का सबसे अधिक विकास किसके समय में हुआ था? यहाँ पर जो है अकबर के समय में, जहांगीर के समय में, शाहजहां या फिर औरंगजेब के समय में। तो उनचास नंबर सवाल का जवाब क्या होंगे सही बच्चे जल्दी से आंसर बताइएगा। इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बाबू शाहजहां, ऑप्शन नंबर सी वाले बिल्कुल करेक्ट आंसर आपके हो जाएंगे। ठीक है, उसके बाद अगला सवाल आ जाता है आपका यहाँ पर पचास नंबर में, जिसमें आपसे पूछा गया है कि बाबर की आत्मकथा का क्या नाम है। तो बाबर की आत्मकथा का नाम आप लोग जल्दी से बताइए। अकबरनामा नाम है, तुजुक ए बाबरी नाम है, किताब उल हिंद नाम है, ठीक है, या फिर यहाँ पर जो है रेहला नाम है, है ना। तो जवाब लगाइएगा पचास नंबर सवाल का जो जवाब होंगे आपके करेक्ट आंसर ये क्या हो जाएंगे, तो सही उत्तर हो जाएगा बाबू तुजुक ए बाबरी, ऑप्शन नंबर बी वाले जो है बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पर हो जाएंगे। ठीक है।